Hey girls, this is me Sukhpreet. Once again, welcome you all to CORE Tips. आज मैं आपके साथ 7 tips शेयर करूँगी, simple natural makeup करने के लिए. अगर आपको simple and natural makeup करना पसंद है, आप makeup में beginner है, makeup करना सीखना चाहते है, नहीं जानते की makeup कैसे करें या makeup करने का सही तरीका क्या है, तो वीडियो में बने रहें end तक, आज जो simple tips आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, यह आपको help करेंगी, natural दिखने वाला makeup करने के लिए, प्लस यह makeup बहुत ही practical है, आप इसको किसी भी festival में और किसी भी रंग की dress या suit या साड़ी लेंगा के साथ कर सकते हैं, चाहे आप teenager है, चाहे आप married है, चाहे आप unmarried है, simple makeup अगर आपको पसंद है, तो आज की वीडियो के tips आपको काफी helpful लगेंगे, So, वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात आपको बताना चाहूंगी, कि I recently discovered this, मेरा जो face है, वो कम makeup में ज़्यादा अच्छा दिखता है, Now, makeup करना सीखने से पहले बहुत ज़रूरी है, हमें ये समझना कि हम मेकप अपनी skin के ओपर करना क्यों चाहते हैं, क्या हमें dark spots hide करने हैं, या हम अपने face को even दिखाना चाहते हैं, या हमें अपनी eyes highlight करनी है, या हमारे lips चोटे हैं, तो हम उनको थोड़ा सा और plumpy और बड़ा दिखाना चाहते हैं, Makeup करने के तरीके में बहुत सारे steps होते हैं, Before you start doing makeup, you just need to figure it out, कि आपके चेहरे के ऊपर, आपकी skin के ऊपर क्या suit होता है, So, मुझे लगता है कि मेरे face के ऊपर कम किया गया makeup ही सबसे best दिखता है, और मैं आने वाले time में इसी चीज को अपने चानल पे भी promote करने वाली हूँ, Minimal makeup looks, कम makeup products के साथ कैसे different makeup looks आप create कर सकते हैं, आने वाले दिनों में मैं इससे related बहुत सारे videos आपके लिए जरूर लेके आऊंगी, तो चलिए, अभी शुरू कर लेते हैं, 7 tips to achieve natural simple looking makeup, Let's get started, So, tip number one है, moisturize करना, very simple, कोई भी moisturizer आप लगा सकते हैं, मैंने अपने skin के उपर apply किया है, यह glow serum जो मैंने recently मेरे चानल के उपर share किया था, यह skin को moisturize करता है, यह serum है, यह primer का काम करता है, मेरे skin को यह इतनी अच्छी तरह से hydrate कर देता है, कि मुझे 12 hours तक face के उपर कोई और moisturizer apply करने की ज़रूरत महसूस ही नहीं होती, टिप नमबर 2, use a sunscreen, आप चाहें तो आप एक tinted sunscreen यूज़ कर सकते हैं, जैसे की lotus herbal और उसके साथ आप चाहें तो VLCC का sunscreen भी यूज़ कर सकते हैं, यह दोनों sunscreen tinted है, तो मैंने evenly अपने face के उपर यह tinted sunscreen lotus herbal का apply किया है, टिप नमबर 3, अपके चेहरे के उपर अगर dark spots हैं, आँकों के नीचे कहरे गड़े हैं या मुझ के पास काला पन है, तो उसको hide करने के लिए concealer यूज़ करें, मैंने Swiss Beauty का concealer यूज़ किया है, मैंने Blue Heaven का beauty blender यूज़ किया, इसको मैंने यूज़ करने से पहले moist किया था, evenly आपको अपने concealer को blend करना है, जहां जहां पे अपने concealer apply नहीं किया, आपका जो rest of the face बचा हुआ है, वहां पे भी concealer को blend करने के बाद, एक बार अपने beauty blender को पूरे face पे घुमा दे, ताकि आपका face ज रखें, आप किसी भी festival से पहले threading के साथ अपने eyebrows को shape up कर सकती है, और makeup करने से पहले आप eyebrow pencil यूज़ कर सकती है, या powder form का कोई भी eyeshadow, black या brown कलर में, angular brush से अपनी brows में fill कर सकती है, ताकि आपके eyebrows जो है, वो shape में दिखें, टिप नमबर 5, टिप नमबर 5 है eyeshadow के लिए, कौन से इ eyeshadow लगाएं, यह हमेशा confusing रहता है, इस confusion को दूर करने के लिए, आप कुछ बातों का ध्यान रखें, जैसे कि matte base के जो eyeshadow होते हैं, जैसे कि brown, peach और pink, यह ऐसे eyeshadow हैं, जो Indian skin tone पे अच्छी तरह से चले जाते हैं, तो आप एक fluffy brush के साथ, कोई भी matte eyeshadow अपनी eyelid के उपर apply कर ले, मैंने simple और natural दिखने वाला, अगर आप makeup करना चाहते हैं, तो इसको as it is छोड़ सकते हैं, और festival का time है, तो हलका सा glitter या shimmer अड़ करने के लिए, कोई भी shimmery color, जैसे कि copper, bronze या gold, अपनी fingertip पे लेखे, eyelid के center वाले part पे apply करे, और वहां से हलका सा outer और inner corner की तरफ blend कर दे, यह simple तरीका है, जहां पे कम makeup brushes के साथ, आप अपना eye makeup अजीव कर सकती है, टिप no.6 है काजल और eyeliner के लिए, तो काजल के लिए मैंने plum का brown काजल यूज किया है, और इसी को मैंने as a eyeliner apply किया है, मैंने eyeliner को बिलकुल inner corner तक apply नहीं किया, सिर्फ outer corner से center part of the eyelid तक ही apply किया है, और बहुत ही पतली और fine line apply की है, ताकि हलका सा smokey, smoke out eyeliner का effect जो है वो eyes पे बना रहे, यही same trick आप black काजल या black eyeliner के साथ भी कर सकते हैं, और उसके बाद mascara को simple रखें और fake lashes को avoid करें, tip no.7, now blusher के लिए आप powder blush की जगा cream blusher को use करें, now cream blusher market में डूढना काफी मुशकिल हो सकता है, और जो available भी हैं, और इसके जगा पे आप एक trick यूज़ कर सकते हैं, आप अपना lip gloss यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे बैला वोस्टे का lip gloss यूज़ किया है, मैंने इसके थोड़े से drops अपनी cheeks के उपर apply कि और उसको blend करने के लिए मैंने beauty blender का use किया, now अभी आपको camera के उपर मेर तो इतना जादा natural है कि आप बता ही नी सकते कि यहाँ पे मैंने extra blusher apply किया है, या मेरी cheeks naturally pink है, तो natural और simple makeup कर रहे हैं, तो इस trick को try ज़रूर करें, last में कुछ bonus tips, अपने makeup को set करने के लिए compact powder को एक brush के साथ apply करें, rather than using a puff, कभी-कभी puff के साथ जादा pressure देने से, आपका जो face है उसके उपर lines बन जाती है, वो चीज़ अगर आप void करना चाहते हैं, तो use a brush to apply compact on your face, और इस makeup को आप किसी भी रंग की lipstick के साथ pair up कर सकते हैं, जो भी आपने dress पहनी है, cream, white, beige, light से dark color, ये makeup आपकी हर dress के साथ match हो जाएगा, नव मैंने यहाँ पे simple natural makeup है, तो मैंने simple look को रखने के लिए Bella Boosty का lip gloss ही apply किया है, बड़ आप अपनी choice से अपनी favorite lipstick यूज कर सकते हैं, कोई contouring नहीं, कोई highlighting नहीं, इन 7 tips को follow करके आप आसानी से simple natural दिखने वाला makeup कर सकती है, so I hope कि आपको ये video helpful लगा होगा, अगर video पसंद आई है तो इसको like और share ज़रूर कीजेगा, मेरे साथ comment में share ज़रूर कीजेगा कि क्या आपको भी simple natural makeup करना पसंद है, I will wait for your comments till the time, bye, take care